प्यारी सी नटखट चंचल एक दिन जब भगीचे में खेल रही थी तो उसने देखा पास की सड़क पर बहुत सारा कुड़ा पड़ा है और एक अंकल उस कुड़े को बड़ी सी ज़ड़ू लेकर साफ कर रहे है उनको देखकर बातोनी जंचल के मन में बहुत से प्रश्णा आए अरे ये कौन अंकल है जो इतनी बड़ी ज़ड़ू लेकर सड़क को साफ कर रहे है वो मनी मन सोचने लगी हाँ ये अंकल कितने अच्छी है ना देखो सारी सड़क साफ कर रहे है ताकि कहीं भी कंट की नजर ना आए इनसे मुझे सरूर बात करने चाहिए बस फिर क्या था चंचल ने पहला मौका मिलते ही सफाई वाले अंकल से बात करना शुरू कर दिया अंकल अंकल नमस्ते नमस्ते बेटा मेरा नाम चंचल है और मेरा नाम विनोध है अचा विनोध अंकल आपना जाडू क्यों लगा रहे हैं क्योंकि मेरा जाडू लगाने काम है मैं यहाँ पर सफाई करम चारी हूँ सफाई करम चारी सफाई ही मेरा काम है जैसे आपके पिताजी दफ्तर जाते हैं काम करते हैं ऐसी मैं भी यहाँ पर आ करके काम करता हूँ यही मेरा दफ्तर है आप इतनी बड़े रोड पे सफाई करते हैं नहीं नहीं मैं अकेला नहीं करता हैं मेरे साथ और भी कई करमचारी हैं, जैसे होस्पिटल में अलग होते हैं, और स्टेशन पे अलग होते हैं, हर जगे के अलग-अलग होते हैं, ऐसे मैं इस रोड पे सफाई करता हूँ, यहां, तो आपको तो बहुत काम करना पड़ता होगा, यहां बेटा, क्योंकि सब लोग बार रोड पे कुडा करकट फैक देते हैं, कूडे दान होते वे भी नहीं फैकतें कूडे दान में, तो लोग बार फैक देता हैं, तो उनकी सफाई तो करनी पड़ती हैं, जैसे हम लोग कुड़ा दान में कुड़ा ही नहीं फेकते हैं यही नहीं बेटा बस की खिड़की में से कार्ट से स्कूटर से सब कुड़ा भार फैक देते हैं कुड़े दान का कोई प्रयोग नहीं करता तो अंकल अब मैं भी हमेशा कुड़ा कुड़े दान में ही डालूंगी और जंदगी नी फैलेगी ना मक्ही मच्छा आएंगे ना बीमारियां फैलेंगी समझ गए ना हां कर मैं समझ गई अंकल इतनी बड़ी जाड़ू मैं भी एक बार जाड़ू लगा के देख लो लगा लो चलो चंचल को ये समझने में थोड़ी भी देर नहीं लगी कि हमें कुड़ा हमेशा कुड़े दान में ही डालना चाहिए इससे न तो सफाई वाले अंकल का काम बढ़ेगा और ना ही गंदगी फैलेगी और अगर गंदगी नहीं फैलेगी तो हम बीमार नहीं पढ़ेंगे और अगर सब लोग कुड़ा कुड़े दान में डालने लगेंगे तो हमारा शहर साफ सुत्रा और सुन्दर होगा भई बात तो बिल्कुल ठीक समझ में आई चुलबुली चंचल के सफाई होगी तभी तो साफ सुत्रा सुन्दर शहर रहेगा ना हमारा और चंचल ने मनी मन सूच लिया कि अब वो भी कुड़ा कुड़े दान में ही डालेगी अपने सब दोस्तों को भी बताएगी कि कुड़ा हमेशा कुड़े दान में डालो वोज़ा रहे रहे झालो तो अंकल अब मैं भी हमेशा कुड़ा कुड़े दान में ही राल लूँगी कभी भी सड़क पे नहीं फेकूंगी और अपने सारे दोस्तों में कहूंगी कि वो कभी भी कुड़ा सड़क पे ना फेके सबास चंचल सब को बताना सब हैसा करें तो महारा काम अच्छा होगा ओगार हमारी शहर भी सुंदर होंगा